हेलो विल्कम टू क्लास्मेंट क्लास्य जालनेंग तो इचलिए आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे आसकी वीडियो में हम लोग पेजल नमा टवी में हुए आफ्सनवास जालनेंगे और यह ङीडियो करते हैं अगला कोश्चन है वायरस में वायरस का मतलब क्या होता है आप सन्वंद यह है cellular किस्टे line पॉजनेस या डेड तो वाइरस का जो मतलब होता है वह पॉजनेस फिलूट से होता है इसलिए आप से निया पर हो जाएगा पॉजनेस अगरा question है वाइरस नेयम वाज गिवन भाई यानि की वाइरस नाम किसके द्वारत दिया था आप सन्वंद दिया है पी ज आई वास्की सिर्कंड दिया है लूइस पास्चर थरद यह राबर्ट हुक्स फोस दिया है नन दूर्देश तो वाइरस का नाम जो है वह पी डे जे आइवरस की त्रू दिया गया था इसलिए आप से वियागा चलिए यह यह जो लाइंड यहां पर लिखा गया है आप लोग बुक में यह लाइंड टू लाइंड देख सकते हैं अगला कोश्चन है तो वाइको मुझेक वाइरस वाज़े को गजनाज़ इन वीच यह यानि कि तो एको पाचाना गया था इसलिए आप सर्मान से वियाएगा अगला कोश्चन दिया है वाइरस वेर फांट टू बी डैड़ देन बैक्टिरिया यानि कि वाइरस को कहां पाज़ा गया था उस बैक्टिरिया में तो इसका आप संदिया है इसमालर लार्जर है यह नन अब्दी तो सब्सक्राइब हो जाएगा यानि कि वह फ्लू जो तो बैक्टिरिया से च्थोटा होता है इसलिए अगला कोश्चम है थ है यानि कि वह फ्लू ग्जो तो आप को brand को करने वाला वाइरस का फ्लुड जो है कंटेजीम वाजम फ्लुडियम कालाता है इसलिए अगला कोशन दीखते हैं अगला कोश्चन है वीस सांटिस्ट टीमुनस्टृरेटेट दैट फ्लुड फ्लॉड फ्रांग वाइरस इनफेक्टेट्ट टॉइको प्लांट कें काज इंफ तो हिर्स का मुझे प्लांट को इंफेक्ट करता है अपसरवन दिया है आईवान वस्की सेकंड दिया है डवलू एम इस्टेणल थार्ड धिया है लुईस पाश्च्चर वह दिया है energy तो म् वश्चरीक ने सबसे पहले यह बताया था कि वाइरस का जो फिल्यूड होता है वह तो मुझे वाइरस को एफेक्ट करता है इसलिए आप तरफूर सही होगा अगला कोशन दिया है वीच अदर फारूइंग इस नाट टू इनमें से कौन सही नहीं है आप संबन दिया है वाइरस कुड़ भी होता है तो लार्जवी पेर्टेक्स होते है आप संब दिया है वायरेस अर इन साइड यारिस tää को करते हैं अपने अंदर रखते है आप संब घ mainly सब्रेंग इस वहते है तो इस sprint इंते हैं इसकी संहीप गलत है यह तरड वायरेस आ इनिट binnen करते हैं करते हैं इस पेजिफिक ह इसमें गलत आप्सों को बताना है इस ग्रतम्तों सिभ जाएगा चलिए अगला कोशन देते हैं अगला कोशन है डबलूएम इस टेनल वायरस इन दर यर्स यानि कि डबलू एम इस टेनल ने किस सन में वायरस को स्टेडी किया था आप सर्वंद यह 1945 सेकंड यह 1925 थर्ड 1935 फूद 1955 तो ड्रून इस्टेटी फाइब में वार्स का स्टेडी किया था इसलिया सम्थर से जाएगा अगला कॉशन दिया है यानि कि वारेस में इंफेक्टिय जेटिंग मेटेरियल क्या होता है आप सर्वंद यह होता है वह आरने कोई भी होसता है इस अगला कुछन देते हैं यानि कि बैटेरियो फेज का जनेटी मेटेरियल क्या है आप सर्वन दिया है अगला कोश्चन है तो वाइरस का जो प्रोटीन का कोट होता है वह आपका कैस्पिड कलाता है इसलिए कैस्पिड आप सर्व आएगा अगला कोश्चन दिया है वीच अदर फालूइंग इसे वाइरल दिजीज यानि कि इननी सिक्कों सा वाइरल दिजीज है तो इसका अंसर है आएगा मंस एक वाइरल दिजीज है स्माल पॉक्स वाइरल दिजीज है और पीस जो है वाइर वाइरल डिजीज है इसलिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन है वीच आद फालोइंग और सीम्डम सीन अन प्लांट लीफ ड्यू टू वाइरल इंफेक्शन यानि की वाइरल इंफेक्शन के दौरान प्लांट के लीफ पर कौन कौन सा सीम्डम दिखा देता है अपसन वन दिया है मोजग फार्मेशं सेकेंड लेफ रोलिंग और क्रॉलिंग आपसन थर्ड यह यलोविंग और क्लिरिंग आपसन फोट दिया है अल आफ दीज तो जब वाइरल इंफेक्शन होता है किसी प्लांट के लिफ पर तो यह सही लेच्छर दिखा दिखा देते ह इस लिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन है तुबाक्यों मोजग वाइरस है जनेटिम मटेरियल यानि कि तुबाक्यों मोजग वाइरस में कोंड साइज जनेटिम मटेरियल होता है आप सनुवन दिया है अगली वीडियो में आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें मिलते हैं अगली वीडियो में एंसियाटिम नमर 27 पर तब तक कि रजनवाद आपका दिन सुग रहे